नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी को। मैं Shubh karan, सहायक आचार्य E F M Shri Radheshyam R Murarka, government PG college Jhunjhunu. आज हम B.Com पार्ट प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए E F M paper second Indian banking and financial system, भारतीय बैंकिंग एवं वित्तीय व्यवस्था के अंतर्गत यूनिट संख्या सेकंड में हम अध्ययन करेंगे। सर्वव्यापी बैंकिंग में main tools of e banking के अंतर्गत ATM card, credit card, anywhere banking, tourist banking के बारे में हम अध्ययन करेंगे, जो कि आपके यूनिट संख्या सेकंड में e banking, mobile banking and innovation in banking sector का पार्ट है। इसमें हम महत्वपूर्ण बिंदुओं का <clears throat> अध्ययन करेंगे, जिनमें प्रथम है ATM. ATM automatic teller machine, जो कि ग्राहकों को मुद्रा के लेन देन की 24 घंटे सेवा प्रदान करने हेतु देश में विभिन्न बैंकों की विभिन्न शाखाओं ने इन मशीनों की स्थापना कर रहे हैं। एटीएम ग्राहक को बैंक उपलब्ध करवाता है, जिसके माध्यम से एटीएम शाखा में जाकर कभी भी एक निश्चित अधिकतम राशि तक निकाल सकता है। एटीएम के माध्यम से हम खाते में रुपए भी जमा करवा सकते हैं। इस प्रकार एटीएम ग्राहकों को दी जाने वाली एक महत्वपूर्ण सुविधाएँ हैं, जिसमें 24 घंटे के अंदर कभी भी कहाँ भी आप पैसे निकाल सकते हैं। एटीएम को, एटीएम कार्ड को हम प्लास्टिक मनी भी कहते हैं। प्लास्टिक मनी हम इसलिए कहते हैं क्योंकि इनके आवरण एटीएम का आवरण एक प्लास्टिक के रूप में होता है, जिसमें चिप लगी होती है, जिसके माध्यम से एटीएम मशीन उसको रीड करके उनके खाते से संबंधित डिटेल के माध्यम से आसानी से ग्राहक अपनी आवश्यकता अनुसार जमा राशि निकलवा सकता है। तो एटीएम एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करता है। एटीएम फैसिलिटी एक महत्वपूर्ण सुविधा है। ग्राहक को कभी भी रुपये की आवश्यकता पड़ जाए तो अपनी जमा राशि को आसानी से निकलवा सकता है। किसी भी ब्रांच के एटीएम से, कोई से भी खाते से नियमानुसार रुपये निकलवा सकता है। ये तो अपनी होगी एटीएम सुविधा, एटीएम। दूसरे हम बात करें ऑल डे बैंकिंग। कुछ बैंकों ने ऑल डे बैंकिंग की शुरुआत की है। इसके तहत बैंक शाखा सप्ताह के सातों दिन रविवार व राजपत्रित अवकाश सहित खुली रहती हैं। इससे ग्राहकों को लेन देन की सुविधा रहती है। ऑल डे बैंकिंग सुविधा ग्राहकों को हितों में रख के दी जाती है, जो कि एक वीक के सातों दिनों तक आसानी से बैंक में जा कर के ग्राहक पैसा निकलवा सकता है और लेन देन कर सकता है। तो ऑल डे बैंकिंग कहलाती है। तो ऑल डे बैंकिंग भी एक बैंकिंग में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करती हैं। अगली हम बात करें एनीवेयर बैंकिंग। एनीवेयर बैंकिंग, कुछ बैंकों ने एनीवेयर बैंकिंग की शुरुआत करके अपने ग्राहकों को ये सुविधा भी दी है कि वे बैंक की किसी भी शाखा से एवं किसी भी स्थान से लेन देन कर सकते हैं, चाहे वो शाखा विदेश की शाखा हो, चाहे वह शाखा भारत में स्थित हो। ये कुछ बैंक ही एनीवेयर बैंकिंग की सुविधाएँ उपलब्ध करवाते हैं, जो को ग्राहकों को सुविधा की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि ग्राहक कस्टमर ज़रूरी नहीं वो भारत में ही रहे, उनका <clears throat> विदेशी में भी भ्रमण रहता है, विदेश में भी, जिसमें वहाँ पर उन्हें मुद्रा की, रुपये की आवश्यकता होती है, क्योंकि भारत की करेंसी या वहाँ की करेंसी अलग होती है।
तो उस करेंसी को आसानी से उस बैंक में जाकर के कन्वर्ट करवा सकते हैं। तो वो एनीवेयर बैंकिंग की सुविधाएँ होती हैं, जो कि <clears throat> विदेश में भी उनको पैसे की आवश्यकता हो जाए, होती है तो वो आसानी से इस सुविधा के सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। इसी क्रम में हम आगे बात करें घर बैठे बैंकिंग, जिसमें टूरिस्ट बैंकिंग भी सम्मिलित है। <clears throat> टूरिस्ट बैंकिंग को एनीवेयर बैंकिंग का एक पार्ट माना जाता है, क्योंकि कस्टमर बाहर यात्रा करता है जिसके माध्यम से उन्हें रुपयों की आवश्यकता पड़ती है तो बैंक यात्री चेक उनको दे करके अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को विदेश में होने वाली ज़रूरतों को पूरा कर सकता है। इस टूरिस्ट बैंकिंग के माध्यम से ही कस्टमर को काफ़ी राहत भी मिलती है, जिससे आसानी से यात्रा के दौरान होने वाले वे खर्चों को उस टूरिस्ट बैंकिंग के माध्यम से आसानी से सुविधाओं का लाभ ले सकता है। अब इसी प्रकार इन्हीं में ही आती है घर बैठे घर बैठे बैंकिंग सुविधाओं का महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि आजकल ये ये अकाउंट हो गया है, उसका महत्व है बहुत बढ़ गया है। घर बैठे ही सारे कामकाज किसी भी दिन समय निपटा सकते हैं। अब लाइनों में लगने, घंटों का इंतज़ार करने, रात्रि के समय भी किसी भी क्षण किसी भी समय आप बैंक के माध्यम से ऑन लेन देन कर सकते हैं, बैलेंस मालूम कर सकते हैं, चेक को रुकवा सकते हैं, खोए चेक को आग्रह कर सकते हैं, फीस जमा करा सकते हैं। इसमें विभिन्न प्रकार की सुविधाएँ दी गई हैं, जिसमें ATM card, credit card, net banking, e signature cheque सुविधा आदि बैंक करते हैं, जिसमें ICI, HDFC, city bank भी प्रदान करते हैं। अधिकांश बैंक महत्वपूर्ण रूप से ज़रूरी आवश्यकताओं को या ज़रूरी सुविधाएँ बन गई हैं, जिसमें इंटरनेट कनेक्शन लेना पड़, पड़े जिसको, उसको देखते हुए भी लगभग इंटरनेट के माध्यम से विभिन्न सुविधाएँ आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये आपको घर बैठे दी जाने वाली सुविधाएँ। अगला पॉइंट है बहुत ही important, credit card. Credit card एक महत्वपूर्ण तरीके से हम बात करें तो क्रेडिट कार्ड का प्रचलन बढ़ रहा है। क्रेडिट कार्ड के माध्यम से साख पर यात्रा, मनोरंजन, होटल, रेलवे, हवाई यात्रा की टिकट आसानी से सुविधा मिल सकती है। जीके के प्रश्न में कई बार अपने को पूछ लेते हैं कंपटीशन में क्रेडिट कार्ड का सर्वप्रथम चलन कहाँ हुआ, तो सर्वप्रथम चलन क्रेडिट कार्ड का अमेरिका में 1950 में हुआ। जब एक व्यापारी फ्रैंक मैकनामारा में अपने कुछ दोस्तों को यात्री पर एक होटल पर बुलाया, अचानक भुगतान का समय याद आ गया तो पर्स लाना भूल गया। उसने अपनी पत्नी को फ़ोन पर रकम मंगवाई तथा यह निर्णय भी लिया कि ऐसी स्थिति दोबारा नहीं आए तो प्रमाणित प्रणाली के विकास की भविष्य में ऐसी घटना पुनरावृत्ति को रोकें। तो इस तरह क्रेडिट कार्ड का जन्म 1950 में हुआ। उन्नीस सौ इकसठ में भारतवर्ष में डायनल क्लब की शाखा में खुलकर भी सुविधाएँ मुहैया करवाई। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने उन्नीस सौ अस्सी अगस्त में प्रथम बैंक के रूप में विश्व स्तर में मास्टर कार्ड के रूप में स्थापित करके क्रेडिट कार्ड की सुविधा उपलब्ध करवाई। तो इस प्रकार वर्तमान में सबसे बड़े सर्वाधिक लोकप्रिय दो विश्व स्तर के card, master card, Visa card, जो कि उन्नीस सौ छियासठ में विश्व बाजार में प्रविष्ट भी हुए हैं, जो दुनिया के 180 देश उन्हें स्वीकार करते हैं। भारत में सर्वप्रथम Diners Club of India private limited द्वारा क्रेडिट कार्ड दाखिल किए गए थे। कार्ड धारक एक बार निश्चित फीस देकर सदस्य बन जाता है तथा सुविधाओं और रोकड़ राशि का भुगतान 45 दिन में कर पाता है। एक बार हम क्रेडिट कार्ड से किसी प्रकार का लेन देन जब करते हैं तो 45 दिन के अंतर्गत उनका भुगतान हमें करना होता है। ये क्रेडिट कार्ड के रूल्स रेगुलेशन है। विभिन्न बैंकों द्वारा ये कार्ड जारी किए जा चुके हैं। इसके अलावा Apex bank, VIP club, international card, discount card भी जारी किए गए हैं। इस प्रकार विभिन्न बैंकों द्वारा वीआईपी, वीपीआई और पी कार्ड, नीला होटल कार्ड, रहेजा कार्ड आदि जारी किए जा रहे हैं। स्टेट बैंक के द्वारा भी विशेष चेक दिए जा रहे हैं जिसमें त्वरित रोकड़ किया जाता है, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक चेक भी कहते हैं, क्योंकि बैंक उस चेक की रकम राशि की गारंटी रहती है तथा इसे विशेष चेक कहलाते हैं। ये चेक स्टेट बैंक की किसी नज़दीकी शाखाओं से नकदीकरण में करवाया जा सकता है। तो विभिन्न प्रकार के क्रेडिट कार्ड्स व्यक्तिगत कार्ड में निश्चित राशि में नकद सुविधाएँ रहती हैं, जिसमें ऑनलाइन ट्रांसफ़र भी पैसा कर सकते हैं, ऑनलाइन जो भी भुगतान है उनको आसानी से कर सकते हैं। अब इसके लाभ क्या है क्रेडिट कार्ड के? बेनिफिट्स ऑफ़ क्रेडिट कार्ड्स या merits of credit cards. Credit card यात्रा में नकद, यात्री चेक के झंझट में नकद सुविधा रखना बड़ा चिंता चिंता से मुक्ति दिलाता है, क्योंकि साख आलीशान होटलों, शानदार रेस्टोरेंट, हवाई जहाज़ों आदि की सुविधाएँ इनमें कर रखी है। हर कार्ड पर बीमा सुविधा भी लागू होती है, जिसमें एक लाख की साधारण बीमा निःशुल्क मिलती है। तो इस प्रकार विभिन्न प्रकार के लेन देन जिसमें रेलवे और भी विभिन्न प्रकार की है, विदेशी मुद्रा मुद्रा अर्जित करनी होती है, जिसमें क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आसानी से अपन इसको कन्वर्ट करवा सकते हैं। क्रेडिट कार्ड के दोष की हम बात करें तो क्रेडिट कार्ड व्यवहार निबंध अग्रिम रूप से एक स्वरूप के रूप में है, जो आग्रह ग्राहक पुनर्भुगतान नहीं करे, बैंक की वसूली में असुविधा होती है। कार्ड धारक पहुँच से ज़्यादा पैर फैला लेते हैं तो वसूली असुविधा आती है। कार्ड पर अधिविक्रय में वृद्धि पुनरावृत्ति दिक्कतों को बैंकों को काफ़ी नुकसान भी होता है। कि अग्रिम राशि जब ग्राहक लेता है तो उनको भुगतान करने में ग्राहक अगर नहीं कर पाता तो बैंक को काफ़ी समस्याएँ आती हैं। तो लेन देन संबंधी क्रेडिट कार्ड का भविष्य की हम बात करें तो भारतवर्ष में इस व्यवसाय को बढ़ाने पर बहुत अवसर हैं। भारतवर्ष में कार्ड धारकों की संख्या बहुत कम है, परंतु जिस गति से क्रेडिट कार्ड संस्कृति देश अपने गाँव में पसार रही है तो इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि मध्यम ऊपरी वर्ग के क्रेडिट कार्ड अत्यधिक लोकप्रिय हो गए होंगे। तो इस प्रकार आपके एग्ज़ाम में इससे चैप्टर से संबंधित प्रश्न कई बार पूछते हैं कि बैंकिंग क्या है, व्यवहारिक जीवन में इसकी क्या भूमिका और महत्व है। टिप्पणी के रूप में कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि निम्न पर टिप्पणी लिखिए, जिसमें mobile banking, e banking, anywhere banking, internet banking, ATM, credit card, internet banking और टूरिस्ट बैंकिंग क्या है। तो इनसे संबंधित आपको शॉर्ट में कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछ लेते हैं, जो कि एक पॉइंट पाँच नंबर का होता है। अधिकतर आपके एग्जाम में credit card, ATM, internet banking, mobile banking के बारे में ही अधिकतर ज़्यादा पूछते हैं। तो इस प्रकार आप आसानी से इनका टॉपिक में क्रेडिट कार्ड, एटीएम और टूरिस्ट बैंकिंग का हमने अध्ययन किया। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रधानमंत्री ग्राम जन धन योजना और बैंक और ग्राहक के मध्य कौन कौन से संबंध हैं। धन्यवाद। Thank you very much.